Hello एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आशा है आप सभी लोग अच्छे होंगे। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि हम हर मंथ क्लोजिंग के बाद आप लोगों के साथ वो स्टॉक शेयर करते हैं जिनमें एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग आई है। सो, एक इस वीक के जो भी स्टॉक्स हैं उनमें वीकली एंड मंथली दोनों ब्रेकआउट आया है, क्योंकि जो कल का जो दिन था वो last trading session of the day था। कल का दिन मतलब फ्राइडे, लास्ट फ्राइडे। सो ये जो क्लोजिंग है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है जब वीकली एंड मंथली दोनों क्लोजिंग साथ में हो। तो हम ऐसे स्टॉक्स की आज बात करेंगे जो स्टॉक्स ने बहुत अच्छी वीकली एंड मंथली क्लोजिंग भी दिया है, जिनका फंडामेंटल भी काफ़ी इंप्रूव हो रहा है और आने वाले टाइम में अगर मार्केट में करेक्शन आता है सो इनमें हम लोग उसके अकॉर्डिंग Investing या ट्रेडिंग प्लानिंग कर सकते हैं। सो चलिए देखते हैं सबसे पहला स्टॉक कौन सा है। सो सबसे पहला स्टॉक हमारे स्क्रीन पर जो है आप देख सकते हैं वो है POKARNA लिमिटेड का। सो POKARNA लिमिटेड के अंदर हमने ऑलरेडी आप लोगों के साथ वीकली टाइम फ्रेम पर चार्ट शेयर किया था, आ, जो कि हमारा जो रेंज था वो आपका ये हाई था हमारा और ये वाला हाई था। यहाँ अगर हम देखें तो यहाँ पर ये स्टॉक एक रेंज से बाहर निकला था। आप देखिए कि 2022 मई में 2022 एंड आपका जून 2024, तो दो सालों से एक रेंज के बाहर निकला। उसके बाद हम देखें तो अभी इसने क्या किया है, अभी इसने ऑल टाइम हाई का भी हमको ब्रेकआउट दे दिया है। अब बात करें तो जो ये दोनों लेवल हैं, जो मैंने अभी एक बॉक्स बनाया है नीचे और एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ किया है, ये दोनों हमारा पहले क्या था, एक रेसिस्टेंस लाइन था। अब क्या हो चुका है कि ये ब्रेकआउट दे चुका है। तो अब अगर मार्केट करेक्ट होता है और मान लीजिए कि मार्केट नीचे आता है यहाँ से, तो जैसे मान लीजिए कि मार्केट यहाँ से नीचे की तरफ आता है, यहाँ से नीचे आया, इस तरीके से नीचे आ जाता है, तो हमारे लिए क्या होगा, वो एक हमारे लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी बनेगी। क्यों? क्योंकि हमारा जो टाइम फ्रेम है, मतलब जो हमारा ट्रेंड है हाई मंथली पे भी वीकली पे भी, वो दोनों बुलिश है। सो, मैं इसमें वीकली क्लोजिंग ऑलरेडी हो, चु, हो चुका था, तो मैं इसमें वेट कर रहा था मंथली क्लोजिंग का। और मंथली क्लोजिंग में अगर हम वॉल्यूम देखें तो आप वॉल्यूम देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा है। सो, जाहिर सी बात है पर्टिकुलर सेक्टर में या पर्टिकुलर कंपनी में कोई ना कोई बहुत बड़ा पॉजिटिव चेंज आ रहा है, जिसकी वजह से जो स्मार्ट इन्वेस्टर है या जो बड़े इन्वेस्टर हैं उन्होंने इसमें एंट्री करी है। बट ऐसा नहीं है कि प्राइस कंटिन्यू यहाँ से बढ़ता चला जाएगा या कंटिन्यू यहाँ से गिरता चला जाएगा। हमें क्या करना है, हमें हमारे लेवल का वेट करना है। तो इसमें जो मेरे अकॉर्डिंग लेवल्स हैं वो मैंने ऑलरेडी मार्क कर दिए हैं। एक तो ऑल टाइम हाई है, उसके पास उसके बाद अगर हम देखें तो लाइन चार्ट के अकॉर्डिंग हमारा एक वैल्यू बनता है जो कि अराउंड आता है, क्लोजिंग वैल्यू है ये 770 का। और यही चीज़ अगर हम मंथली में देखें तो वो बनता है 795। तो मतलब अगर हम इसमें बात करें तो मंथली के बेसिस पे हमारा जो रेंज बन रहा है वो बन रहा है 800 से लेकर 850 का। उसके बाद जो दूसरा मेजर सपोर्ट लेवल है वो है आपका 600 से लेकर 650 का। तो ये दो रेंज हैं, क्योंकि हम लॉन्ग टर्म की बात कर रहे हैं, हम मंथली टाइम फ्रेम की बात कर रहे हैं, तो आपको इस तरीके से ही प्लानिंग करना पड़ेगा। क्योंकि अगर हम बात करें रेंज की तो फर्स्ट लेवल से सेकेंड लेवल में 20% का करेक्शन का फॉल है। तो अगर हम यहाँ पर दो दो पार्ट में करते हैं, क्योंकि हम मैं ऐसे टाइम पे एक सिंगल लेवल पे एंट्री नहीं करूँगा, मैं मैं ऐसे में कोशिश करूँगा कि मैं दो से तीन पार्ट में एलोकेशन करूँ, क्योंकि आ, मतलब मेरे के अकॉर्डिंग तो मार्केट में करेक्शन कभी भी आ सकता है, टाइम वाइज करेक्शन मार्केट में भी चल रहा है, प्राइस वाइज नहीं आया है। तो अगर किसी वजह से आता है तो मैं उसके अकॉर्डिंग भी प्लानिंग करके चलूँ। साथ के साथ अगर मैं देखूँ तो यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन भी बनेगा, तो फ्यूचर में ये ट्रेंड लाइन का भी काम सपोर्ट का काम करेगा, तो उसके अकॉर्डिंग ही मैंने यहाँ पर अपनी प्लानिंग करी हुई है। सो ये दोनों सपोर्ट लेवल हैं। सो फ्यूचर में कभी भी ये सपोर्ट लेवल हैं उसके अकॉर्डिंग आप Investing का प्लानिंग कर सकते हैं। किसी भी स्टॉक्स के अंदर क्लोजिंग होते ही अपन एंट्री नहीं करते, मैं बिल्कुल नहीं करता, और मैं कोशिश करता हूँ कि रिटेस्ट पर ही एंट्री करूँ। अब इसका एक बार अगर हम फंडामेंटल देख लें तो इसके फंडामेंटल के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो POKARNA का मार्केट कैप आज के रेट में थ्री थाउजेंड करोड़ के आसपास का है, ट्वेंटी सेवन का पी चल रहा है, डेट बहुत ज़्यादा नहीं है, प्रमोटर की होल्डिंग फिफ्टी सिक्स परसेंट है। और ये जो मेन काम है इसका अगर आप पढ़ेंगे यहाँ से, मतलब एक तो पहला मेन बिजनेस कहाँ से आ रहा है, यूएस से आ रहा है। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा अप डाउन कई बार अपने को देखने को मिला है, वो मिला है हमारे को जो डंपिंग लगता है, डंपिंग ड्यूटी होती है, डंपिंग रेट है, और आपका ड्यूटी जो लगती है एक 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 कंट्री दूसरे कंट्री पर लगाती है, उसकी वजह से ही इसमें कई बार आ, मतलब प्रॉब्लम देखने को मिला है। अदरवाइज अच्छा काम है और अच्छी क्वालिटी के ये लोग ग्रेनाइट एंड क्वार्ट्ज केबल बनाते हैं। तो अब हम अगर हम बात करें आगे चलें तो आप एक चीज़ देखिए सेल्स के अकॉर्डिंग, तो सॉरी ईयर ऑन ईयर देखते हैं। सो 200 करोड़ का कंपनी सेल करती थी आज से 10 साल पहले, आज कंपनी सेल कर रही है 700 प्लस करोड़ का, जो कि आज तक का सबसे हाईएस्ट है। मार्जिन की अगर मैं बात करूं तो मुझे एक चीज़ नोटिस देखा है मैंने कि इसका जो एवरेज मार्जिन है वो 25 से 30 के बीच में है और ये अपने ऑलमोस्ट हाईएस्ट मार्जिन के आसपास चल रहा है। प्रॉफिट की बात करें तो देखिए सात, बारह, इकतीस, इक्यावन, सत्तर, forty two, eighty one, seventy one, twenty eight कम हुआ, भाव गिरा भी था, सेवेंटी एट, फिर sixty six, eighty seven, one zero three. T T M अगर हम बात करें ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ, तो उसमें सबसे हाईएस्ट पे चल रहा है। एक और इंटरेस्टिंग चीज़ अगर हम देखें इसके अंदर तो देखिए प्रमोटर की होल्डिंग अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पे देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग में कोई चेंजेज नहीं है, ये अच्छी बात है। एफ I ने होल्डिंग बढ़ाई है, एन डी I ने भी होल्डिंग बढ़ाई है, एंड पब्लिक की होल्डिंग कम हुई है। ये एक बहुत पॉजिटिव पॉइंट लगता है मेरे को कि अगर पब्लिक की होल्डिंग कम होती है तो। सो, ये एक पॉइंट मुझे अच्छा लगा था इसके अंदर। बाकी अगर हम देखें तो इसके अंदर चीज़ें चल रही हैं, बीच में काफ़ी कैपेक्स हुआ था, अभी फिर से इसमें कैपेक्स स्टार्ट हुआ है।
अगर हम बात करें कर्जे की तो पिछले तीन साल में कंटिन्यू कर्जा कम हो रहा है, तो ये कुछ पॉजिटिव डेवलपमेंट्स हैं। तो कंपनी का चार्ट अच्छा है, फंडामेंटल फ्लैट टू पॉजिटिव है, मतलब इम्प्रूवमेंट वाला है, तो ऐसे में हमको आ, मतलब एक अपॉर्चुनिटी मिलती है काम करने के लिए। दूसरा जो स्टॉक है हमारा वो है KITEX। KITEX गारमेंट की भी अगर हम बात करें तो वॉल्यूम आप देख सकते हैं, ठीक है। और हम बात करते हैं रेंज की, तो इसके अंदर जो मैंने अभी ऑब्जर्व किया कि इसने करीब करीब, हम टाइम की बात अगर करें तो करीब करीब इसने 88 मंथ्स का ब्रेकआउट दिया है। 88 मंथ्स मतलब हो गया आपका लगभग लगभग आपका हो गया आठ साल, ठीक है। सो मतलब मोर देन सेवन ईयर हो गया अपना। सो, हम अगर देखें तो स्टॉक 2017 से लेकर अभी तक एक रेंज में ट्रेड कर रहा था और यहाँ पर हमको ब्रेकआउट देखने को मिला है। सपोर्ट लेवल्स की अगर हम बात करें तो एक सपोर्ट लेवल आपका रिसेंट है, दूसरा आपका ये वाला है क्योंकि रिसेंट का एक स्विंग आई है, एंड तीसरा जो आएगा वो लाइन चार्ट के अकॉर्डिंग बनेगा जो कि ये है। ये जो लेवल आपका दिख रहा है वो लाइन चार्ट के अकॉर्डिंग मैं दिखा देता हूँ आपको, ये देखिए। तो लाइन चार्ट मतलब क्लोजिंग वैल्यू के अकॉर्डिंग, तो ये हमारे सपोर्ट लेवल्स हैं। ट्रेंड लाइन की अगर मैं बात करूँ तो ये ट्रेंड लाइन हम ड्रॉ कर सकते हैं। सो टेक्निकली अगर आप देखेंगे तो पाँच सालों से ज़्यादा, जैसे मैं मानता हूँ कि पाँच साल से ज़्यादा कोई स्टॉक अगर ब्रेकआउट दे रहा है तो वो लॉन्ग टर्म में भी अच्छा काम कर सकता है। देखिए स्टॉप लॉस भी हो सकता है, टारगेट भी हो सकता है, लेकिन हमने अपने को मोस्ट ऑफ द टाइम में क्या मतलब प्रोबेबिलिटी ज़्यादा कहाँ रहती है तो वो चीज़ मैं देख रहा हूँ यहाँ पे। उसके बाद अगर हम देखें तो सीधा इसमें जो रेस्ट में नेक्स्ट रेसिस्टेंस है वो ऑल टाइम हाई का है। सपोर्ट लेवल जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया। अब अगर हम इसका फंडामेंटल देखें तो फंडामेंटल में एक जो सबसे पॉजिटिव चीज़ जो मुझे लगी, मैं आपको पहले वो दिखाऊंगा कि ये जो कैपेक्स है, सी डब्ल्यू I P जो है, आप देखिए कि पहले डबल डिजिट मतलब सी आर में था, अभी 300 करोड़ एंड 800 करोड़, मतलब कैपेक्स कितना बड़ा कर रहे हैं। जाहिर सी बात है कि इन्होंने लोन लिया है इसके लिए, राइट, बोरोइंग बढ़ी है, लेकिन वो कर्जा ले रहे हैं तो उसे कर क्या रहे हैं। तो यहाँ पर जो मुझे चीज़ दिखी कैपेक्स, और डिटेल में पढ़ेंगे तो इसके कॉन कॉल में और जो इसकी पीपीटी है, नोट्स हैं, यहाँ अपने को देखने को मिलेगा। और रेटिंग रिपोर्ट भी ज़रूर पढ़ा करिए, इससे क्या होता है कि कंपनी एग्जैक्टली क्या कर रही है वो भी चीज़ समझ में आती है। अब इसके प्रमोटर होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर होल्डिंग इसमें बढ़ी है, ठीक है। इसमें एफ I D I की होल्डिंग कभी थी ही नहीं, कभी भी नहीं थी, और नॉर्मली माइ, बहुत माइनर है। सो एक तो ये चीज़ थी, प्लस जो मैंने आपको बताया कि जो मुझे अट्रैक्ट करने वाली चीज़ थी कि इसके अंदर जो कैपेक्स है वो चीज़, कर्जा बढ़ा है, बिल्कुल बढ़ा है, लेकिन वो चीज़ आपको देखना चाहिए कि वो पैसा जा कहाँ रहा है। प्लस मैं अगर बात करूँ सेल्स के अकॉर्डिंग तो इसका हाईएस्ट सेल्स 2020 से 2023 के बीच में, 22 के बीच में था, बट अगेन ये अराउंड उसके पास पहुंच चुका है ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ में, और जो मार्जिन है जो बहुत ज़्यादा नीचे चले गए थे वो भी अब इसके सुधर रहे हैं। तो प्रॉफिट के अगर बात करें तो ये दो प्रॉफिट को छोड़ दें तो, और ये 2016 के प्रॉफिट को छोड़ दें तो अभी एक हेल्दी उसमें आ गया है 57 से 56 एंड 75। तो मतलब इम्प्रूवमेंट आ रहा है कंपनी के अंदर, और कैपेक्स भी है तो इसका भी रिजल्ट आगे देखने को मिल सकता है। तो कैपेक्स की वजह से ऐसा हो सकता है ये छः महीने नौ महीने नहीं चले, बट आगे चल के जैसा ये कैपेक्स पूरा होगा और चीज़ें अच्छी होंगी तो अपने को और अच्छा मूव देखने को मिल सकता है। तो कितना स्टॉक पेशेंस टेस्ट करेगा वो मुझे नहीं पता है, बट हाँ इतना पता है कि अगर आप सही स्टॉक में बैठे हुए, सही डायरेक्शन में बैठे हुए, काम कंपनी अच्छा कर रही है तो आपको उसमें रिटर्न मिलने के चांसेस हाई हो जाते हैं। तो इसमें भी जो मेन पॉइंट था वो मैंने आपको बता दिया। पहले अगर आप देखेंगे तो इसके में कर्जा नहीं था ज़्यादा, अभी बढ़ा है, लेकिन उसके पीछे रीज़न भी है कैपेक्स। देखिए 25 से सीधा 681 करोड़ के आसपास हो गया है, ठीक है। सो ये KITEX था हमारा दूसरा स्टॉक। तीसरा स्टॉक जो हमारा है वो है TBZ। TBZ हमने बहुत पहले आप लोगों के साथ एक मंथली ब्रेकआउट के वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर किया था। तो यहाँ पर ब्रेकआउट आया था और ये अप्रॉक्सीमेटली 8 से 9 महीने नहीं चला एंड अगेन अभी मूव दे रहा है। अगर हम बात करें तो इसने एक नया हाई का ब्रेकआउट भी दिया है रिसेंटली। तो हमारा जो सपोर्ट लेवल है वो ये तीनों सपोर्ट लेवल बनता है एंड एक ट्रेंड लाइन बनती है हमारी जो नीचे से हम लेटेस्ट दो लोगों को मिला के खींच सकते हैं। एक सपोर्ट लाइन ये है और जो पुरानी सपोर्ट लाइन है वो आपकी ये है, ठीक है। सो ये सारी लाइनें हैं जो हमारा सपोर्ट का काम करेंगे आने वाले टाइम में। तो अगर हम इसमें चार्ट में देखें तो पहले डाउन ट्रेंड में था, अब ये स्टॉक जिग जैग करके अप ट्रेंड में जा रहा है। अभी अप ट्रेंड की अगर हम बात करें तो काफ़ी लोग बोलते हैं कि सर जिग जैग एक बार कई बार आप चार्ट ड्रॉ करके दिखाया करिए। तो अगर हम देखें तो देखिए ट्रेंड चेंज हुआ, फिर नीचे आया और फिर प्राइस ऊपर गया। तो जैसे देखिए यहाँ ब्रेकआउट आया, फिर उसी लेवल को रिटेस्ट करने आया है। अब जब रिटेस्ट करने आया है तो एक चीज़ नोटिस कीजिए आप, लाइन चार्ट के अकॉर्डिंग क्या वैल्यू था, ये वैल्यू था। तो आप देखिए कि प्राइस जब नीचे आया है तो कहाँ पर आया है। तो इस तरीके से जो पहले रेसिस्टेंस होता है वो बाद में सपोर्ट का काम करता है। तो ये सपोर्ट लेवल्स मैंने आप लोगों के लिए ड्रॉ कर दिए हैं। अब अगर हम इसका फंडामेंटल देखें तो फंडामेंटल में आपको एक चीज़ दिखेगी कि ये जो है ये आपका gold, diamond, silver, platinum and precious stones, मतलब ये आ, आप समझ लीजिए कि एक तरीके से ज्वेलरी वाला हो गया काम, ठीक है, जैसे अपना तनिष्क है, ओके। तो TBZ one fifty year old family run Indian jewellery business है, ये साफ साफ आपको समझ आ रहा है। Was the first to introduce hundred percent B I S mark hallmark twenty T carat gold, twenty two carat gold jewellery. Product profile क्या क्या है इनके, वो सब कुछ इन्होंने दिया हुआ है। Business highlight, opening new store in strategic location including Vapi, G I D C Gujarat, plan for further expansion. मतलब आप पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि कंपनी क्या और नया कर रही है।
सो ये सारा हो गया। प्रेजेंस कहाँ कहाँ है, 33 स्टोर्स हैं इनके पास अभी तक, ठीक है, 25 सिटीज़ ऑफ 12 स्टेट। तो धीरे धीरे और ये बड़ा बड़ा कर सकते हैं। जैसे अभी आदित्य बिरला ने भी रिसेंटली अभी आ, आ, एक स्टोर खोला है हमारे जयपुर में भी, ठीक है। Retail operations 99 and revenue from non retail operations 1% only, तो उससे बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। एंड अगर हम अभी बात करें इसके सेल्स की, तो बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रोथ नहीं आई थी पहले से अभी तक, बट अभी अपना ऑलमोस्ट हाईएस्ट सेल्स के पास है। एंड प्रॉफिट की बात करें तो जो 2013 में प्रॉफिट करता था उस लेवल पर ये पहुंच रहा है, क्योंकि पहले मार्जिन अच्छा था, ठीक है। तो अब क्या है कि अब ज़्यादा एक्सपेंशन पे फोकस कर रही है कंपनियां। और इसके अगर हम पढ़ें यहाँ से, जैसे नोट्स देखें फरवरी 2024 की, तो यहाँ से आप ये देख सकते हैं कि कंपनी एक्सपेंशन पे क्या प्लानिंग है, फाइनेंशियल परफॉर्मेंस क्या है, sales outlook, franchise model, acknowledgement. तो ये सारी चीज़ें अपने को देखनी चाहिए, पढ़नी चाहिए, रेटिंग रिपोर्ट पढ़नी चाहिए, इससे आपको और कन्विक्शन आएगा। एक अच्छी बात है कि प्रमोटर की होल्डिंग हाईएस्ट जो होती है वो है एज इट इज़ है, उसमें कोई चेंजेज नहीं है। एंड इसमें बड़े प्लेयर्स नहीं हैं, इसमें पब्लिक के पास ही होल्डिंग है। और इस पब्लिक में भी अगर आप देखेंगे तो मालाबार गोल्ड के पास 3% है, जो एक काफ़ी बड़ा फंड है। एंड विजय कुमार छो, छोटा भाई कैलादास पटेल, इनके पास भी 1% स्टेक है। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो यहाँ पर ऐसे लोग भी होंगे, अगर किसी के पास मान लीजिए कि 10 करोड़ की होल्डिंग है तो वो इसमें नाम उनका नहीं आएगा, क्योंकि 1% स्टेक का ही नाम यहाँ पे दिखता है। सो, इस सेक्टर में मैंने जो देखा है कि काफ़ी तेज़ी से काफ़ी मतलब स्टोर्स खुल रहे हैं, मोस्ट ऑफ द नई कंपनियां इसके अंदर आ रही हैं, पुरानी वाले अपने स्टोर्स नए नए खोल रहे हैं। सो, इसमें एक तरीके का डिमांड आगे चल के दिख रहा है। प्लस गोल्ड सिल्वर एक ऐसा चीज़ है जो धीरे धीरे बढ़ रहा है और इनका ट्रेंड भी अच्छा है। सो, उसका भी मे बी पॉजिटिव आउटलुक इसमें अपने को देखने को मिल रहा होगा। सो, ये जो चीज़ें थी ये आज के हमारे तीसरा स्टॉक था हमारा आज का ये। अब बात कर लेते हैं लास्ट स्टॉक्स, तो वो है GILLETTE इंडिया का, जो कि अगर हम बात करें तो 2019 का जो हाई था, मतलब मोर देन 5 ईयर का रेंज का ब्रेकआउट दिया है। इससे पहले भी इसने ब्रेकआउट दिया था, but back to back rejection दे रहा था, बट इस बार उसने बिल्कुल कंफर्म ब्रेकआउट दिया है। और ये इसका एक सपोर्ट जोन था जो कि इसने उसको रिस्पेक्ट करके पुल बैक दिया है। अभी अगर हम बात करें अपसाइड की तो ये ट्रेंड लाइन का हम एक टारगेट सेट कर सकते हैं, क्योंकि 3 पॉइंट ट्रेंड लाइन लेवल है और ट्रेलिंग असल के साथ भी अपन प्लानिंग कर सकते हैं। तो इसके अंदर जो सपोर्ट लेवल्स हैं उसके भी लाइनें मैंने आप लोगों के लिए ड्रॉ कर दिए हैं। तो ये आपके लिए मैंने लाइनें ड्रॉ कर दी जो सपोर्ट लाइन है लेटेस्ट। तो आपको दिख रहा होगा कि ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट है। इससे पहले भी देखिए यहाँ पर इसने ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट दिया था एक लंबे टाइम के बाद, वैसा ही पैटर्न अभी भी देखने को मिल रहा है।
ये देखिए जिस तरीके का ये पैटर्न है वैसा ही कुछ पैटर्न अभी देखने को अपने को मिल रहा है। तो लेट्स सी आगे इसमें भी क्या होता है। बाकी चार्ट अच्छा है, ट्रेंड बुलिश है एंड ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट है, पाँच साल से ज़्यादा का ब्रेकआउट है। वॉल्यूम भी आप देखेंगे तो अच्छा वॉल्यूम बिल्डअप बिल्डअप हुआ है पिछले कुछ महीनों में एंड काफ़ी टाइम से नॉन परफॉर्मिंग्स था। अब अगर हम इसके फंडामेंटल की बात करें सो थर्टी थाउजेंड करोड़ के ट्वेंटी नाइन थाउजेंड करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, डेट फ्री कंपनी है, सेवेंटी का पी के आसपास चल रहा है, क्योंकि ग्रोथ वाली कंपनी है तो उस तरीके का चीज़ आपको दिखेगा ही दिखेगा। इसके प्रोडक्ट्स काफ़ी लोग यूज करते होंगे, प्रोडक्ट पोर्टफोलियो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है। एंड ओवरऑल इसके बारे में ज़्यादा टाइम अपन नहीं ख़राब करेंगे, अपन को आप पढ़ सकते हैं इसको। अगर हम सेल्स की बात करें तो आज की डेट में हाईएस्ट सेल्स पे पहुंच चुका है ये। मार्जिन की बात अगर करें तो नौ, चार, दस, सत्रह, बाईस, तेईस कंटिन्यू मार्जिन बढ़ रहा है और आज की डेट में हाईएस्ट मार्जिन पर खड़ा है ये स्टॉक और हाईएस्ट प्रॉफिट पर खड़ा है। तो दिख रहा है कि ग्रोथ कंटिन्यू बढ़ रही है। बीच में स्लो डाउन आया था, उसके पीछे का रीजन भी आपको समझ में आया कि मार्जिन पहले कंटिन्यू बढ़ रहे थे, फिर स्टेबल हो गया और फिर से बढ़ना शुरू हो गया। ओके, एंड इसके भी आप यहाँ से नोट्स पढ़िए कॉन कॉल के, तो जो कि सितंबर 2023 का था, उस टाइम से अभी तक इन्होंने क्या किया, कैसा सेल रहा, और इनकी रेटिंग इसमें नहीं है, फाइनेंशियल रिपोर्ट्स है ओनली। प्रमोटर की होल्डिंग अगर हम देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग में कोई चेंज नहीं है। पब्लिक की होल्डिंग की अगर हम बात करें तो पब्लिक की होल्डिंग कम हुई है एंड एफ I D I की होल्डिंग बढ़ी है। सो ये एक अच्छी पॉजिटिव चीज़ें हैं। अगर दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो छोटे मोटे कैपेक्स इनके कंटिन्यू चलते रहते हैं, कर्जा इनके ऊपर नहीं है, तो मतलब फंडामेंटल वीक नहीं होना भी एक पॉजिटिव चीज़ होता है। प्लस धीरे धीरे नंबर्स ग्रो कर रहे हैं तो उसका भी बेनिफिट अपने को देखने को मिल रहा है। एंड अगर मंथ ऑन मंथ बेसिस पर देखें तो 27% परसेंट ओ पी एम भी इन्होंने अचीव किया है, जो कि मंथली पे अगर हम बात करें तो हाईएस्ट 24% के आसपास का इनका हमें दिख रहा है। सो ओवरऑल फंडामेंटल अच्छा है, इम्प्रूविंग है, ग्रोथ वाला दिख रहा है, तो इस वजह से ये हमारे रडार पर आया था। सो ये वो सारे स्टॉक्स थे जो हमने Monthly Breakout पे आप लोगों के साथ शेयर किए। ये सारे स्टॉक्स हमारी तरफ से ना ही बाइंग एंड सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट हम अपनी जो स्टडी है वो आप लोगों के साथ शेयर किए हैं एंड जो भी हम तरीका यूज करते हैं उसके अकॉर्डिंग ही हमने आपको ये चीज़ें बताई हैं। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि हम लोग SEBI रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट हैं। सो यहाँ पर जो भी स्टॉक हम बात कर रहे हैं ये हमारे पास या हमारे क्लाइंट के पास हो सकता है। सो प्लीज़ कोई भी ट्रेड करें, कोई भी इन्वेस्टमेंट करें तो खुद का रिसर्च ज़रूर करें, खुद के एनालिसिस ज़रूर करें। और एक और अच्छी खबर आपके लिए ये है कि हम आपके सिटी अहमदाबाद में आने वाले हैं 22 सितंबर को। सो उसके लिए आप हमारी वेबसाइट equity for life dot co dot in पर जाके विजिट कर सकते हैं एंड वहाँ पर इवेंट सेक्शन में जाके आप रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। सो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.